मनीष बेटा चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो manish kashyap जैसे मेरा बेटा है उसी तरह से सारे बिहार का बेटा है वो। आप लोग जो है उसके लिए न्याय करिए। यदि आप लोग न्याय नहीं करेंगे तो आज एक manish kashyap जो है मारा जाएगा, कल को दूसरा manish kashyap मारा जाएगा और परसों को कोई और तीसरा manish kashyap जो पैदा होगा वो भी आगे मार दिया जाएगा। कि हाथ जोड़ करके मैं राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जी से विनती करती हूँ और सुप्रीम कोर्ट से विनती करती हूँ कि manish kashyap को जल्द से जल्द रिहा कराया जाए। देखिए, अगर इन्होंने नहीं छोड़ा तो हम लोग यहाँ दिल्ली में आंदोलन कर देंगे।
नहीं है।
नीतीश जी और जो है लालू प्रसाद जी के बेटे जो है, ये लोग इंसान नहीं हैं, ये एक जानवर हैं।
कैसे? manish kashyap पर पहले एफआईआर होता है, फिर manish kashyap की गिरफ्तारी होती है। इस पूरे घटनाक्रम पर आपकी क्या राय है?
manish kashyap ने किया कि सच को जब सामने परोसा लोगों के, तो चूंकि जो है बिहार की जो सरकार है नीतीश जी और उसमें लालू प्रसाद यादव जी के जो बेटे लोग हैं, है तेजस्वी यादव वगैरह, ये सब तो शुरू के महागुंडे हैं।
तेजस्वी यादव,
गुंडे नहीं है, महागुंडे जिनको कहा जाता है। ये क्रिमिनल पूरा का पूरा जो है बैकग्राउंड ही इनका क्रिमिनल है। आपके जो है आर भारत के चैनल का जो वो था अर्नब गोस्वामी के साथ हुआ था, सेम वही कांड इन्होंने यहाँ पर बिहार में करके दिखा दिया।
अर्नब गोस्वामी।
हम जैसे बोलने वाले लोगों को भी चाहिए कि हम manish kashyap के लिए आवाज़ उठाएं और हम लोगों को चाहिए कि manish kashyap को न्याय दो। manish kashyap को जो हिरासत में रख रखा है, जो टॉर्चर कर रहे हो, वो टॉर्चर करना बंद कर दो और जो है उसको हिरासत से जो है जल्द से जल्द रिहा किया जाए। इसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट को भी बोलेंगे, इसके लिए हम राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जी को भी बोलेंगे कि वो manish kashyap के लिए आवाज़ उठाएं और उनको जल्द से जल्द जो है बिहार सरकार से रिहा करवाएं, जेल से निकलवाएं। जिस तरह के जो है उनके संग प्रताड़नाएं दी जा रही हैं, उन प्रताड़नाओं से उनको बरी कराएं और वहां पर जो है बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू होना चाहिए।
क्यों आप बिहार में राष्ट्रपति शासन का मांग क्यों कर रही हैं? क्या कारण है इसके पीछे?
देखिए, बिहार में इंसान नहीं, हम तो ये कहेंगे वो लोग इंसान नहीं है।
कौन लोग इंसान नहीं है?
नीतीश जी और जो है लालू प्रसाद जी के बेटे जो है, ये लोग इंसान नहीं हैं, ये एक जानवर हैं।
कैसे?
ये लोगों ने शुरू से जो है जंगल राज ही चलाया था, ठीक है। और अगर जंगल राज नहीं चलता, नीतीश जी को इतनी बढ़िया चीज़ दी गई थी, नीतीश जी क्यों नहीं राज कर पाए थे? आराम से रहते, वैसे भी वो अंगूठा छाप है तो वो आराम से रह सकते थे, आराम से राज करते, लेकिन उन्हें आराम की राज लीला जो है वो पसंद नहीं आती है। इसलिए जो है वो जो है दुष्टों के संग मिल करके जो है वो रावण वाला राज चलाना चाहते हैं। वही रावण राज चल रहा है वहाँ, जंगल राज चल रहा है जी वहाँ पे।
कौन दुष्ट है?
नीतीश दुष्ट हैं, tejashwi yadav दुष्ट हैं, ये सब महा के दुष्ट लोग हैं। इनको आप कोई इंसान में मत गिने कि ये एक नॉर्मल इंसान है या एक इंसान किसी भी इंसान के दुख दर्द को वो देखते और समझते होंगे। नहीं, ये जो है एक जानवर से भी गिरे हुए गए गुजरे लोग हैं। अंदर जिस जिस तरह के जो है उसके ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं और लगाए गए हैं, उन सबसे उसको बरी करके और निकाला जाए, अन्यथा एक दिन जो है सुनने में ही आएगा manish kashyap की मृत्यु हो गई जेल के अंदर। तो मृत्यु हुई नहीं होगी, मृत्यु करी जाती है।
मेरा सवाल है मैम कि बिहार वासियों से manish kashyap को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बिहार वासियों से manish kashyap को लेकर के हम ये कहना चाहते हैं कि वो manish kashyap जैसे मेरा बेटा है उसी तरह से सारे बिहार का बेटा है, वो बिहार का भाई है। वो किसी का छोटा भाई होगा तो किसी का बड़ा भाई होगा, किसी बहन का भाई होगा, इस तरह से किसी माँ का बेटा होगा, उसी तरह से वो सारे बिहारियों के लिए भी भाई बहन बेटा सब कुछ है। तो आप लोग जो है उसके लिए न्याय करिए। यदि आप लोग न्याय नहीं करेंगे तो आज एक manish kashyap जो है मारा जाएगा, कल को दूसरा manish kashyap मारा जाएगा और परसों को कोई और तीसरा manish kashyap जो पैदा होगा वो भी आगे मार दिया जाएगा। तो इसलिए मैं सबसे यही कहूँगी कि सब एक होकर के एकजुट आवाज़ उठाएं और हम लोग भी यहाँ से दिल्ली में जंतर मंतर से आवाज़ उठाएंगे कि manish kashyap को जो है जल्द से जल्द रिहा किया जाए। और ये मेरी गुहार सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ राष्ट्रपति जी और प्रधानमंत्री जी तक भी है कि हाथ जोड़ करके मैं राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जी से विनती करती हूँ और सुप्रीम कोर्ट से विनती करती हूँ कि manish kashyap को जल्द से जल्द रिहा कराया जाए।
मेरा अंतिम सवाल है मैम कि जब manish kashyap की गिरफ्तारी हुई तो manish kashyap की आंखों से आंसू भी छलके, तो क्या आप लोग manish kashyap के आंसू का बदला लेंगे? किस तरीके से आप लोग जवाब देंगे?
बिल्कुल लेंगे। देखिए, अगर इन्होंने नहीं छोड़ा तो हम लोग यहाँ दिल्ली में आंदोलन कर देंगे। दिल्ली में आंदोलन हम लोग कर देंगे और manish kashyap के फेवर में बैठेंगे और जो है वहाँ की सरकार के खिलाफ बैठेंगे और वहाँ के जल्द से जल्द वहाँ की सरकार गिरवा देंगे। इतनी पावर हम लोग रखते हैं।
आखिर आपको क्यों लग रहा है मैम, मेरा अंतिम सवाल, manish kashyap को आप कैमरे के माध्यम से क्या कहेंगी?
manish kashyap को हम कैमरे के माध्यम से यही कहेंगे कि मनीष बेटा, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये लोग तो टॉर्चर कर रहे हैं, इनको टॉर्चर करने वाला ऊपर वाला भी है और चिंता मत करो, नीचे वाला भी है। बहुत जल्दी जितनी ये सरकार के ख्वाब देख रहे देखे इन्होंने और जितना वो कर रहे हैं ना, जो जितना पानी ऊपर उछलता है ना उतनी ही जल्दी पानी नीचे भी आता है। तो इस चीज़ का सब्र करो और हम लोग तुम्हारे साथ हैं, सारे लोग साथ हैं और हो सकता है कि बिहार की जनता भी जो है वो भी साथ आ जाए।